दोस्तों अगर आप भी अपने मोबाइल के Notification बार में डेटा स्पीड इनेबल कराना चाहते हैं, यानी आपको पता चल पाए कि आपके मोबाइल की डेटा स्पीड इस समय क्या चल रही है और बार बार आपको चेक ना करना पड़े किसी भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन में या किसी भी वेबसाइट पे जाके चेक ना करना पड़े, आपके Notification बार में ही दिखाई दे कि कितनी केबी या एमबी की स्पीड आपकी पर सेकंड चल रही है। तो इसको आप अपने मोबाइल में बाय डिफ़ॉल्ट एक सेटिंग होती है उसे इनेबल कर लेंगे तो ये ट्रिक वर्क करेगी। अगर आप भी सीखना चाहते हैं तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक जरूर देखिए। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम आशीष और आप सभी का हमारे इस नए वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अभी दोस्तों Notification बार में देख रहे होंगे कहीं पर भी आपको स्पीड नहीं दिखाई दे रही, लेकिन सबसे पहले आपको सेटिंग में जाना है। किसी भी कंपनी का मोबाइल हो आपको सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद स्क्रॉल करते हुए नीचे आएंगे, Notification एंड कंट्रोल सेंटर मिल जाएगा, इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे स्क्रॉल करते हुए नीचे आएंगे और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा स्टेटस बार का, इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा शो कनेक्शन स्पीड, यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे बैक कर लूँगा और यहाँ पे आप देखेंगे कि होम स्क्रीन पर आपका जो है स्पीड ये देखिए दिखाई देने लगा कि जीरो के बी पर सेकेंड चल रहा है। इस समय इसलिए स्पीड कम है क्योंकि अभी मैं इसमें कुछ काम नहीं कर रहा हूँ। इस तरीके से आप अपनी जो है नेट स्पीड को जो है ऊपर देख सकते हैं, Notification बार में इनेबल कर सकते हैं। अगर आपको हमारी ये जानकारी पसंद आई हो तो कृपया करके इस वीडियो को लाइक करें, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करें। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए हमारे चैनल को, साथ में Notification बेल को ऑल Notification पे ऑन जरूर कर लीजिए। आज के इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। Thanks for watching my video. जय हिंद, वंदे मातरम, बाय बाय दोस्तों।